दोस्तों फिर से एक बार स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Always Winner में। बात करेंगे नीदरलैंड वर्सेस यूएसए के बीच जो टी ट्वेंटी मैच आज खेला जाएगा, साढ़े पाँच बजे मैच स्टार्ट होगा। हमें दोस्तों पाँच बजे ऑनलाइन रहना होगा। अब दोस्तों बहुत से हमारे भाई ये कहेंगे कि इस मैच में जो अठारह लाख की ग्रैंड लीग है, ये ग्रैंड लीग क्रैक करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। तो दोस्तों मैं हमेशा आपसे यही कहता हूँ कि फर्स्ट रैंक पे आना मुश्किल हो सकता है, लेकिन टॉप फाइव में आना, टॉप टेन में आना ये इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है अगर आपके पास सही इन्फॉर्मेशन होती है। आपको पता होनी चाहिए फिक्स प्लेयर, आपको पता होनी चाहिए टर्म प्लेयर, और दोस्तों आपको पता होनी चाहिए कैप्टन वाइस कैप्टन। ये दोस्तों तीनों ही पॉइंट हम कवर करने वाले हैं। साथ ही साथ दोस्तों ग्रैंड लीग की बेस्ट टीम मैं आपको बनाकर दिखाने वाला हूँ। अब देखिए हमारे पास क्या इस मैच की बेहतरीन इन्फॉर्मेशन है या नहीं है दोस्तों। तो ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप रेगुलर फैंटेसी प्ले करते हैं, क्रिकेट देखते हैं, तो आपको ये पता होगा कि रिसेंटली जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था वहाँ पे यूएसए और नीदरलैंड दोनों ही टीमों ने पार्टिसिपेट किया था, अच्छा परफॉर्मेंस भी दिया था। तो ये जो दोनों ही टीमें हैं, जो इंटरनेशनल टीमें हैं, ये कोई लीग की टीम नहीं है, जैसे कि कैरिबियन प्रीमियर लीग है, बांग्लादेश प्रीमियर लीग है या कोई और लीग है, तो वो टीमें नहीं है। ये टी ट्वेंटी इंटरनेशनल टीमें हैं। और यहाँ पे दोस्तों कहना चाहता हूँ कि बहुत से ऐसे प्लेयर हैं जिनसे हम परिचित हैं, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। मैं आपको इन्फॉर्मेशन प्रॉपर तरीके से बताने वाला हूँ। जब वीडियो एंड हो जाएगा तब आप आंख बंद करके भी टीम बना सकते हैं। इतना ज़्यादा सिंपल तरीके से मैं आपको टीम बनाकर दिखाने वाला हूँ। जो हमारे भाई लॉस कवर करना चाहते हैं, प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, डेली मेगा लीग की टिप्स एंड ट्रिक्स फ्री में पाना चाहते हैं, वो दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हैं। आपको एक रुपया भी नहीं लगेगा। तो हर वीडियो में आपको ग्रैंड लीग से रिलेटेड अच्छी टिप्स मिलेगी। दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे हमारे टेलीग्राम चैनल की, तो दोस्तों यही हमारा टेलीग्राम चैनल है और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको फर्स्ट comment में दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। तो लिंक पे क्लिक करके सीधा आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो सकते हैं और किसी भी दोस्तों फेक चैनल पे ज्वाइन नहीं होना है। और दोस्तों रिसेंटली जो न्यूज़ निकल के आई है कि टेलीग्राम जो है वो बैन होने वाला है। और देखिए अगर टेलीग्राम बैन होता है तो दोस्तों आप हमारा चैनल ढूंढते रहोगे लेकिन आपको चैनल मिलेगा नहीं। इसलिए कहूँगा दोस्तों कि यहाँ पे आपके लिए व्हाट्सएप चैनल बनाया है, आप जाइए व्हाट्सएप चैनल पे ज्वाइन हो जाइए। ज्वाइन करके सिर्फ रख दीजिए। जैसे ही अगर टेलीग्राम बैन होता है, जिसके चांसेस सेवेंटी परसेंट है बैन होने के, काफ़ी ज़्यादा गतिविधियां चालू है गवर्नमेंट की तरफ से, तो मैं आपसे कहूँगा कि आपको टेलीग्राम चैनल पे जाके व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर लेना है, ताकि इन फ्यूचर अगर टेलीग्राम बैन होता है तो व्हाट्सएप पे मैं आपको ग्रैंड लीग की और दोस्तों मेगा लीग की टीम प्रोवाइड कर सकूँ। और दोस्तों हो सकता है कि जैसे ही टेलीग्राम बैन होता है तो मैं मेगा लीग की टीम व्हाट्सएप पे ही प्रोवाइड करने वाला हूँ, क्योंकि वहाँ पर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा ईजी होता है। अब दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन की, तो आप चेक कर सकते हैं। वूबर्ग का पिच होगा, वेन्यू की बात करेंगे तो वूबर्ग का पिच होगा। टाइमिंग की बात करेंगे, जैसे दोस्तों आपको पता है कि साढ़े पाँच बजे मैच स्टार्ट होगा, आपको दोस्तों पाँच बजे ऑनलाइन रहना होगा।
पिच रिपोर्ट की दोस्तों बात करेंगे तो एक्चुअली देखा जाए जो पिच है स्लोअर पिच है। स्लोअर पिच का मतलब क्या है कि बैट्समैन को काफ़ी ज़्यादा संभल कर खेलना पड़ता है। एक्चुअली देखा जाए तो पिच बैलेंस है, जहाँ पे दोस्तों बैट्समैन को भी सपोर्ट मिलता है, बॉलर्स को भी सपोर्ट मिलता है। यहाँ पे दोस्तों देखा जाए तो स्पेशली देखा जाए तो फर्स्ट इनिंग जो होती है, फर्स्ट इनिंग के पहले पावर प्ले में एक से लेकर दो विकेट जा सकते हैं, क्योंकि फर्स्ट इनिंग में विकेट जाते हैं, ऐसे दोस्तों हमें पिच रिपोर्ट में बताया गया है। एक्चुअली देखा जाए तो वेदर अच्छा है, रेनिंग के कोई चांसेस नहीं है और रेन हो भी सकता है लेकिन 20% चांसेस है, वेदर थोड़ा सा क्लाउडी हो सकता है। और ये दोस्तों बात करेंगे आगे में तो यहाँ पे दोस्तों एक ही मैच इस पिच पे खेला गया है और पिछले कुछ मैचेस का रिकॉर्ड भी दोस्तों मैंने चेक किया है तो हमें ये पता चला कि कभी इस पिच पे स्कोर बनता है तकरीबन 170 का, तो कभी 120 रन पे भी टीम ऑल आउट होती है। क्योंकि दोस्तों ये जो पिच है एक्चुअली देखा जाए बैलेंस पिच है और दोस्तों बैलेंस पिच पे मैचेस काफ़ी ज़्यादा रिस्की होते हैं। लास्ट मैच की दोस्तों बात करेंगे 170 तक का स्कोर बना है, छः विकेट गए, पूरी तरह से बैटिंग पिच थी और कनाडा सेकंड इनिंग में पूरे 20 ओवर खेलने के बाद भी 150 तक का भी स्कोर नहीं बना पाई। तो मेरे हिसाब से दोस्तों अगर ये पिच को पिच पे दोस्तों बैट्समैन को सपोर्ट मिलता है, ऑब्वियसली बात है दोस्तों हमें बैट्समैन पे फोकस करना चाहिए। साथ ही साथ पेसर से स्पिनर की बात करेंगे तो लास्ट मैच में पेसर को पाँच विकेट, स्पिनर को सात विकेट, कहीं ना कहीं दोस्तों पेसर एंड स्पिनर को सेम सपोर्ट इस पिच पे मिल सकता है। वही दोस्तों बात करेंगे तो ये नीदरलैंड का प्लेइंग इलेवन होने वाला है। लास्ट के तीन मैचेस का रिकॉर्ड आपके सामने है, आप चाहे तो दोस्तों वीडियो पॉज करके स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं। देखिए जब हमें प्लेयर्स के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं होती है तब दोस्तों ये समझना इंपॉर्टेंट है कि रिकॉर्ड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जैसे कि दोस्तों बात करेंगे एन कोर्स की, तो आपको पता है कि एन कोर्स सिक्स नंबर बैटिंग करने के लिए आते हैं, आप स्क्रीन पे चेक कर सकते हैं। सिक्स नंबर बैटिंग करने के लिए आते हैं, लास्ट मैच में थर्टी टू रन की पारी खेली है, लेकिन बैटिंग पीछे पाँच से लेकर छः विकेट जा सकते हैं। नीदरलैंड की टीम का परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहा है और इस मैच के विन करने के चांसेस तकरीबन सेवेंटी टू एटीन परसेंट है, एस एटी परसेंट है। तो ऐसे में दोस्तों मुझे लगता है कि कोर्स को भी हम ट्राई कर सकते हैं, तो स्क्रीनशॉट समटाइम्स इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे तो यूएसए का भी आप चाहे तो वीडियो पॉज करके स्क्रीनशॉट निकाल सकता है, जो काफ़ी निकाल सकते हैं, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। अब देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है दोस्तों, हमें ये जानना है कि इस मैच में हम कैप्टन वाइस कैप्टन किसको बना सकते हैं स्मॉल लीग में या दोस्तों मेगा लीग में। तो स्मॉल लीग में अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना चाहते हो तो क्लेन को बना सकते हैं, लेविट को बना सकते हैं, विक्रमजीत सिंह को बना सकते हैं, पी वैन मैक्रिन को बना सकते हैं, एस मतलब स्कॉट एडवर्ड्स को बना सकते हैं। अब कुछ नाम जो होंगे वो आपके परिचित नहीं होंगे, आपको पता नहीं होगा कि ये जो न्यू प्लेयर्स है इनके बारे में हम किस तरह से इनको प्लेयर्स को ट्राई करें, किस तरह से दोस्तों इन पे रिस्क ले, तो ये सभी कुछ कंफ्यूजन आपका हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। वीडियो को दोस्तों लाइक नहीं किया होगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर लेना, क्योंकि आपके लिए मेहनत करता हूँ तो मुझे लगता है दोस्तों कि यहाँ पे इतनी ज़्यादा मेहनत करके क्या फ़ायदा अगर आप लाइक नहीं करते, तो आपका एक लाइक मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, मेरा मोटिवेशन बढ़ता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। देखिए दोस्तों बात करेंगे ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन, तो शायला को आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। उसके बाद मैक्सो डाउट है, एच सिंह है, ए जोन्स है दोस्तों, ए गाउस है, हम कैप्टन वाइस कैप्टन भी बनाएंगे दोस्तों ग्रैंड लीग की टीम में। अब दोस्तों हम सीधा चलेंगे, सबसे पहले दोस्तों हमारी स्मॉल लीग की टीम बनाएंगे, उसके बाद दोस्तों मैं आपको ग्रैंड लीग की अठारह लाख वाली टीम बनाकर दिखाने वाला हूँ।
सो दोस्तों जैसे कि सभी इन्फॉर्मेशन हमारे पास है, सबसे पहले दोस्तों हमें स्मॉल लीग की टीम बनानी है और मैं आपको एक टिप देना चाहता हूँ। देखिए जब भी हम स्मॉल लीग की टीम बनाते हैं और मैच काफ़ी ज़्यादा रिस्की होता है, अगर रिस्की मैच है तो हमें रिस्की टीम बनानी चाहिए। कैप्टन वाइस कैप्टन में से कैप्टन थोड़ा सेफ रखना चाहिए, वाइस कैप्टन रिस्की रखना चाहिए। और जब भी दोस्तों मैच रिस्की होता है तब दोस्तों हमें टेन वन के रेशियो से टीम बनानी चाहिए। ये दोस्तों होता है रिस्की टीम के अकॉर्डिंग। जब दोस्तों मैच पूरी तरह से सेफ होता है, सेफ मैच का मतलब क्या है कि आपको पता है कि इंडिया वर्सेस यूएसए के बीच मैच खेला जाएगा, तो ये मैच पूरी तरह से सेफ है। ऐसे में दोस्तों आपको पता है कि कैप्टन वाइस कैप्टन आपको ज़्यादा रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं। आपको पता है कि विराट कोहली को भी कैप्टन बना सकते हैं, रोहित शर्मा को भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं, ठीक है। वैसे भी ये कहना चाहता हूँ कि ये आपको इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे दोस्तों बात करेंगे, जब मैच रिस्की होता तो है लेकिन हमें प्लेयर्स के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं होती है, तो हमारा जो दोस्तों रेशियो होता है वो तकरीबन टेन वन का ही रेशियो होना चाहिए। हमेशा जिस मैच के बारे में आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है उस मैच में अगर आप स्मॉल लीग की टीम बनाते हो तो दस प्लेयर आपको सेफ लेना चाहिए, एक प्लेयर रिस्की लेना चाहिए। और ऐसे मैच में दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन भी आपको थोड़े बहुत सेफ ही रखने चाहिए। मैं आपको टीम बनाकर दिखाने वाला हूँ। बात करेंगे दोस्तों स्मॉल लीग की टीम बनानी है, हमारे पास तीन ऑप्शन है। स्कॉट एडवर्ड्स है जो कि फोर्थ नंबर बैटिंग करने के लिए आते हैं। उसके बाद दोस्तों गाउस की बात करेंगे, थर्ड नंबर पे आते हैं। दोस्तों एम पटेल की बात करेंगे जो कि ओपन करते हैं। अब जनरली दोस्तों मैं आपसे कहूँगा कि नीदरलैंड का बैटिंग लाइनअप काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, तो दोस्तों हम स्कॉट एडवर्ड्स को ट्राई कर सकते हैं। अदरवाइज दोस्तों बात करेंगे तो गाउस विकेट कीपिंग करेंगे, विकेट कीपिंग प्लस बैटिंग से पॉइंट दे सकते हैं। और एम पटेल की दोस्तों बात करेंगे, ओपन करेंगे। लास्ट के दोनों ही मैचेस से एम पटेल ने उतना ज़्यादा परफॉर्मेंस नहीं दिया है, लेकिन फ्लॉप नहीं हुए हैं, चौदह और दोस्तों सोलह रन बनाए थे। गाउस की दोस्तों बात करेंगे तो फर्स्ट मैच में बैटिंग नहीं मिली थी और उसके बाद फिर एक रन बनाया था। तो मेरे हिसाब से दोनों में से किसी को अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो स्कॉट एडवर्ड्स को तो आपको टीम में रखना ही रखना है, लेकिन उसके बाद दोस्तों बात करेंगे तो आपको गाउस को भी टीम में रखना चाहिए, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, जो थर्ड नंबर पे आएंगे। अगर बैटिंग पिच होती है तो मेरे हिसाब से थर्ड नंबर वाला प्लेयर इंपॉर्टेंट हो सकता है। हालांकि एम पटेल ओपन करेंगे और दोस्तों इनके सामने नीदरलैंड के बॉलर हो गए, जो कि नीदरलैंड की टीम का परफॉर्मेंस अच्छा नजर आ रहा है, तो मेरे हिसाब से दोस्तों हम एम पटेल को ड्रॉप कर सकते हैं। फिलहाल के लिए दोस्तों हम दोनों को ड्रॉप करेंगे बिकॉज मुझे लगता है कि हमारे पास और भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे ऑप्शंस अवेलेबल है। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे हमें किसको लेना चाहिए, तो यहाँ पे दोस्तों विक्रमजीत सिंह को लेना चाहिए, लेविट को लेना चाहिए, ए जोन्स को लेना चाहिए, मैक्स ओ'डाउड को लेना चाहिए। अब आप मुझसे ये भी कह सकते हैं कि भाई आप उन्हीं प्लेयर्स को ट्राई कर रहे हो जिनका सिलेक्शन अच्छा है, तो सिलेक्शन तभी अच्छा होता है जब प्लेयर्स का परफॉर्मेंस अच्छा होता है। विक्रमजीत सिंह हमें बैटिंग प्लस बॉलिंग से पॉइंट दे सकते हैं, इनको ड्रॉप करने का मतलब नहीं बनता है। लेविट का दोस्तों परफॉर्मेंस अच्छा है, लास्ट के तीनों ही मैचेस में इनको ड्रॉप नहीं करना चाहिए। उसके बाद दोस्तों ए जोन्स की बात करेंगे, लास्ट मैच में यहाँ पे दो विकेट भी निकाल चुके हैं और साथ ही साथ दोस्तों फोर्थ नंबर पे आएंगे और बैटिंग पिच पे हमेशा फोर्थ एंड फिफ्थ नंबर पर फिफ्थ नंबर तक बैटिंग जाती है, जो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे तो मैक्स ओ'डाउड को भी टीम में रखना चाहिए। जो भी इन्फॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ ये दोस्तों स्मॉल लीग की तो है, लेकिन साथ ही साथ मेगा लीग में भी आपको काम आने वाली। इतनी ज़्यादा डिटेल में कोई इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड नहीं करता है, इसलिए कहूँगा कि वीडियो पूरे फोकस के साथ देखना। उसके बाद दोस्तों आप खुद टीम बना सकते हैं, मेरी कोई ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। देखिए नीचे में दोस्तों बात करेंगे तो यहाँ पे हम शैचेत को ट्राई नहीं करेंगे, मुकमल्ला को ट्राई नहीं करेंगे, रोनी कुमार को, जहांगीर को, एन कोस को ट्राई नहीं करेंगे, बिकॉज स्मॉल लीग में हमें इतना ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहिए। मैंने जैसे कि आपको कहा है कि टेन वन के रेशियो से हमें टीम बनानी चाहिए। उसके बाद दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन की बात करेंगे तो दोस्तों के क्लेन को लेना चाहिए। हालांकि दोस्तों क्ले क्लेन की बात करेंगे तो ये किस नंबर बैटिंग करने के लिए आते हैं, ये नाइन्थ नंबर बैटिंग करने के लिए आते हैं, या दोस्तों हो सकता है कि इनको सातवें नंबर पर भेजा जा सके। अदरवाइज दोस्तों तीनों ही मैचेस में इनको बैटिंग नहीं मिली, लास्ट मैच में बैटिंग मिली थी, तीन रन बनाए थे। अदरवाइज मैं आपसे यही कहूँगा कि ये पूरी तरह से बॉलिंग से पॉइंट देंगे, बैटिंग से पॉइंट देने के चांसेस ना के बराबर हो सकते हैं, ठीक है। सॉरी गाइस, बॉलिंग से ही पॉइंट देंगे, बैटिंग से पॉइंट नहीं देंगे। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे तो यहाँ पे शाइला को टीम में रखना चाहिए कि नहीं रखना चाहिए, ये आठवें नंबर पे आ रहे, ये भी विकेट निकाल रहे हैं, तो हम दोस्तों ऐसे प्लेयर को ट्राई कर सकते हैं जिनका परफॉर्मेंस अच्छा है। मैं आपको फिर से एक बार बताना चाहता हूँ कि उस प्लेयर को आपको टीम में नहीं रखना है जिसका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है, या दोस्तों उस प्लेयर को टीम में नहीं रखना है जो हमें लगता है कि रिस्की हो सकता है स्मॉल लीग के लिए। एस सिंह की दोस्तों बात करेंगे, स्पिनर है, स्पिनर को सपोर्ट मिलेगा। और एस सिंह की दोस्तों बात करेंगे तो फिफ्थ नंबर बैटिंग करने के लिए आएंगे। लास्ट के तीनों मैचेस में बॉलिंग की है, लेकिन लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला, उससे पहले एक विकेट मिला है। तो एस सिंह को फिलहाल के लिए दोस्तों हम पिक करेंगे टीम में, ठीक है। अब आप कहेंगे कि भाई आपने सभी प्लेयर्स को तो उन्हीं को ट्राई किया है ना जिनका सिलेक्शन अच्छा है। अब हमारे पास बॉलिंग सेक्शन अवेलेबल है। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास पीबी मैकरिन को लेना चाहिए जो कि मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट हो गए। और दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे तो नीचे मैं आपसे कहना चाहता हूँ, चलो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ आर क्लीन यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन पे है, लेकिन इन्होंने अभी तक बॉलिंग नहीं की, ना ही एक ओवर भी कंप्लीट किया, लेकिन ये सातवें नंबर पे आ सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों हमारे पास जो बेस्ट ऑप्शन है, केनिन जी को ट्राई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, तो मेरे हिसाब से आप इसको ड्रॉप कर सकते हैं। फर्स्ट दो मैचेस में फ्लॉप हुए थे, जीरो जीरो विकेट, लेकिन लास्ट मैच में दो विकेट मिले तो इनका सिलेक्शन बढ़ चुका है। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे डोरम को लेना चाहिए तो डोरम भी विकेट निकाले और मेरे हिसाब से नीदरलैंड का बॉलिंग लाइनअप अच्छा है तो दोस्तों हम डोरम को पिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे जे सिंह को लेना चाहिए, केनिन जी को लेना चाहिए, दोनों में से किसको लेना चाहिए। तो जे सिंह की बात करेंगे, फर्स्ट मैच में विकेट निकाला तो उसके बाद विकेट नहीं मिला। और देखिए जो पिच बैटिंग पिच है तो बैटिंग पिच पे हमें अगर रिस्क लेना है तो मेरे हिसाब से हमें किस पे रिस्क लेना चाहिए। हम दोस्तों यहाँ पे नीचे में कोई ऑप्शन चूज़ नहीं करेंगे, यहाँ पे भी दोस्तों हम किसी को पिक नहीं करेंगे, लेकिन मेरे हिसाब से दोस्तों हम विकेट कीपर सेक्शन से रिस्क ले सकते हैं किसी बॉलर की जगह पे, क्योंकि हमें दोस्तों ये लग रहा है कि पिच बैटिंग पिच है, बॉलिंग पिच नहीं है। बैटिंग पिच है तो दोस्तों मुझे हंड्रेड परसेंट लगता है कि हमें यहाँ पे गौस को टीम में रखना चाहिए जो इंपॉर्टेंट ऑप्शन हो गए। तो दोस्तों ये थोड़े बहुत रिस्की ऑप्शन तो होंगे लेकिन इंपॉर्टेंट हो गए, विकेट कीपिंग प्लस बैटिंग से पॉइंट देंगे। लेकिन दोस्तों बात करेंगे अगर बॉलर्स को सपोर्ट मिलता है, जनरली दोस्तों मुझे यूएसए के बॉलर्स पे उतना ज़्यादा ट्रस्ट नज़र नहीं आ रहा है, तो इसलिए दोस्तों हम क्या करेंगे यूएसए के किसी बॉलर को ड्रॉप कर सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों बात करेंगे हमने ड्रॉप किया है केनिन जी को, लास्ट मैच में दो विकेट, उससे पहले कोई विकेट नहीं मिला है। स्पिनर है, उस स्पिनर को देखा जाए तो नीदरलैंड की टीम अच्छी खेलती है। ऐसे में दोस्तों हमने जो रिस्क लिया है एज अ बैटिंग पिच के अकॉर्डिंग हमने रिस्क लिया, हमें लगता है कि यहाँ पे बैट्समैन को सपोर्ट मिलेगा, तो इस तरह से दोस्तों हमने स्मॉली की टीम बनाई है। पूरी तरह से दोस्तों नीदरलैंड के फेवर में टीम बनाने का दोस्तों डिसीजन इसलिए लिया है क्योंकि नीदरलैंड ने काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस दिया है और मेरे हिसाब से मैच जीतने के चांसेस तकरीबन फोर्टी परसेंट है।
सॉरी के सिक्सटी परसेंट है। यहाँ पे दोस्तों बात करेंगे हम किसको ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों हम गौस को ड्रॉप कर सकते हैं। अगर दोस्तों हमें लगता है कि इस मैच में बॉलर्स को सपोर्ट मिलेगा तो दोस्तों केनिंजे को ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि यूएसए की तरफ से केनिंजे भी विकेट निकाल सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये हमारी स्मॉल लीग की टीम बन के रेडी हुई है। I know की वीडियो थोड़ा लंबा हो चुका है। अब दोस्तों बात करेंगे स्मॉल लीग के बाद हमें ग्रैंड लीग की टीम बनानी है। तो ग्रैंड लीग के सबसे पहले तो हमें प्लेयर्स पता होनी चाहिए जो इंपॉर्टेंट होते हैं। देखिए यहाँ पे प्लेयर्स हम दो तरह से चूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपके पास अगर एक्सपीरियंस है, मेरे पास तकरीबन सात से लेकर आठ साल का एक्सपीरियंस है, तो मैं प्लेयर को देख के ही बता सकता हूँ कि ये प्लेयर चलेगा कि नहीं चलेगा। या हमारे पास एक्सपीरियंस नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं, सभी उन प्लेयर्स को ट्राई करेंगे जिनका सिलेक्शन तीस परसेंट के नीचे है। ऐसे में दोस्तों हम किसको ट्राई कर सकते हैं, मेरे हिसाब से दोस्तों यहाँ पे विकेट कीपर सेक्शन से किसी प्लेयर को ट्राई नहीं कर सकते हैं और इनका सिलेक्शन बढ़ेगा। वही दोस्तों बात करेंगे तो यहाँ पे सैचेल को ट्राई कर सकते हैं, मुकामुला को ट्राई कर सकते हैं, रोनी कुमार को, जहांगीर को, एन कोर्स को ट्राई कर सकते हैं। ट्राई करने का मतलब सभी प्लेयर्स को पहले चूज़ कर लो। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे तो एन कोर्स को ट्राई कर सकते हैं, ठीक है, हमने तो एन कोर्स को ट्राई किया है। यहाँ पे दोस्तों कोई भी ऑप्शन नहीं है ऑलराउंडर सेक्शन से। और यहाँ पे दोस्तों देखिए मैंने दोस्तों आपको बॉलिंग सेक्शन से सिर्फ उन्हीं बॉलर्स के बारे में क्यों बताया स्मॉल लीग के लिए, इसलिए दोस्तों बताया क्योंकि स्मॉल लीग में हम इतना ज़्यादा रिस्क नहीं ले सकते कि नीचे में किसी प्लेयर को ट्राई करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों बात करेंगे हमें किसको लेना चाहिए, तो यहाँ पे दोस्तों आपको ड्रेस डेल को लेना चाहिए। उसके बाद मुझे लगता है आर क्लेन को लेना चाहिए और दोस्तों यहाँ पे ब्रैंडन ग्लोवर को लेना चाहिए जो इस मैच में प्ले कर सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों देखने वाली बात है कि हमारे पास ये तकरीबन आठ प्लेयर है, कौन सा चलेगा कौन सा फ्लॉप होगा। मुझे दोस्तों लगता है कि इस मैच में सैचेट के चलने के चांसेस जो है वो थोड़े बहुत ज़्यादा है, लेकिन यहाँ पे चालीस परसेंट चांसेस है कि ये इस मैच में स्कोर कर सकते हैं। हालांकि दोस्तों देखा जाए तो तीनों मैचेस में बॉलिंग की है और यहाँ पे मुझे लगता है कि ये चलेंगे और फिफ्थ नंबर बैटिंग करने के लिए आएंगे, बैटिंग प्लस बॉलिंग से पॉइंट दे सकते हैं। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे तो ये तो चल सकते हैं, लेकिन इनके साथ अगर देखा जाए तो ये मुकामुला भी चल सकते हैं, लेकिन पहले दो मैचेस में खेले नहीं थे, ये दो प्लेयर हो गए। उसके बाद दोस्तों मुझे लगता है कि यहाँ पे जहांगीर फ्लॉप हो सकते हैं, उसके बाद दोस्तों एन कुमार भी फ्लॉप हो सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों बात अगर करेंगे तो यहाँ पे मुझे लगता है कोर्स जो कि सिक्स नंबर बैटिंग करने के लिए आते हैं ये चलेंगे, लेकिन ड्रीम टीम में नहीं दिखेंगे। अगर कोई प्लेयर दोस्तों ड्रीम टीम में नहीं दिखता है तो उसको टीम में लेने का मतलब नहीं बनता है, उसी प्लेयर को टीम में रखेंगे जो हमें ड्रीम टीम में दिख सकता है हंड्रेड परसेंट। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे किसको लेना चाहिए, तो आर क्लेन को हम ड्रॉप करेंगे क्योंकि ये सिर्फ बैटिंग से पॉइंट देंगे। उसके बाद दोस्तों ब्रैंडन ग्लोवर को ड्रॉप करेंगे, लेकिन दोस्तों यहाँ पे ड्रेस डेल को पिक करेंगे। तो हमारे पास दोस्तों ये तीन प्लेयर अवेलेबल है। फिर से एक बार बताना चाहता हूँ, हम दोस्तों यहाँ पे मुकामुला को ट्राई कर सकते हैं जो कि अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं, ओपन करेंगे, डोमेस्टिक मैचेस में अच्छा परफॉर्मेंस किया किया था, लास्ट मैच में फिफ्टी टू रन की पारी खेली थी। क्या सचिन की दोस्तों बात करेंगे जो विकेट निकाल रहे और साथ ही साथ दोस्तों बात करेंगे तो ड्रेसडेल, इन तीनों प्लेयर को ट्राई करने के बाद हमें तीन बड़े प्लेयर को ड्रॉप करना पड़ेगा। We don't have any other option. आपको जब बड़े प्लेयर को ड्रॉप करेंगे तभी दोस्तों हमारा तीन प्लेयर चलेंगे। हमें दोस्तों आज के मैच में एट थ्री के रेशियो से टीम बनानी है। ये एक, ये दो, तीन प्लेयर हमारे पास होनी चाहिए रिस्की, लेकिन आठ प्लेयर हमारे पास होने चाहिए जो कि फिक्स प्लेयर होनी चाहिए। अब यहाँ पे दोस्तों मेगा लीग की टीम बनाएंगे तो सबसे पहले हम सभी प्लेयर्स को अनसेलेक्ट कर देते हैं और उन प्लेयर्स को ट्राई करेंगे जिनका सिलेक्शन तो अच्छा होना चाहिए लेकिन जो फिक्स प्लेयर होनी चाहिए। फिक्स प्लेयर का मतलब मुझे लगता है स्कॉट एडवर्ड्स इस मैच में फिक्स प्लेयर हो गए जो हंड्रेड परसेंट चलेंगे। उसके बाद दोस्तों मुझे लगता है विक्रमजीत सिंह है, ए जोन्स है, ये हंड्रेड परसेंट चलेंगे। आर क्लेन चल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे पीवीएन मैक्रिन है और यहाँ पे दोस्तों देखा जाए तो मुझे और किसी पे ट्रस्ट नजर नहीं आ रहा है बॉलिंग सेक्शन से। लेकिन आप मुझसे ये कहेंगे कि भाई बैटिंग सेक्शन में आपने किस प्लेयर को ट्राई किया, क्यों ट्राई किया, तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपसे कहना चाहता हूँ विकेट कीपर सेक्शन में हमने सिर्फ स्कॉट एडवर्ड्स को पिक किया क्योंकि गौस पे और दोस्तों एम पटेल पे मुझे इतना ज़्यादा ट्रस्ट नजर नहीं आ रहा है कि ये फिक्स है, हो सकता है फ्लॉप हो जाए। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे तो हमने यहाँ पे विक्रमजीत सिंह को ट्राई किया और साथ ही साथ दोस्तों ए जोन्स को पिक किया, दोनों इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। देखिए यहाँ पे बात करेंगे लेविट और मैक्सोडाउट, इन दोनों में से कोई एक फ्लॉप हो सकता है। नीदरलैंड के दोस्तों दोनों ही बैट्समैन हैं और बैटिंग पिच होने के साथ ही साथ फर्स्ट पावर प्ले में बॉलर्स को सपोर्ट मिलता है, स्पेशली पेसर को, तो मेरे हिसाब से दोनों में से कोई एक फ्लॉप हो सकता है। यहाँ पे दोस्तों बात करेंगे तो लेविट के चलने के चांसेस तक तकरीबन काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, तो लेविट को और मैक्सोडाउट अगर आप दोनों को ट्राई करना चाहते हैं दोनों को ट्राई कर सकते हैं। मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत रिस्क लेके हम मैक्सोडाउट को ड्रॉप करने वाले हैं। वही दोस्तों बात करेंगे ऑलराउंडर सेक्शन की, तो हमें दो प्लेयर और चूज़ करना है। तो ऑलराउंडर सेक्शन में हम क्या कर सकते हैं, फिक्स प्लेयर के बारे में सिर्फ बात करने वाले हैं। शैलो को पिक करेंगे क्योंकि दोस्तों ये विकेट निकाल रहे हैं और बैटिंग से पॉइंट नहीं देंगे। ना ही दोस्तों हम यहाँ पे एस सिंह को पिक करेंगे, मुझे लगता है एस सिंह उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होंगे। लेकिन दोस्तों बॉलिंग सेक्शन की बात करेंगे तो केनिन जी को ट्राई कर सकते हैं क्योंकि स्पिनर को सपोर्ट मिलेगा और केनिन जी विकेट निकाल सकते हैं। लेकिन मेरे हिसाब से केनिन जी की जगह पे हम दोस्तों डोरम को पिक कर सकते हैं बिकॉज दोस्तों मुझे लगता है कि डोरम इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, नीदरलैंड के बॉलर इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो हमारे पास दोस्तों ये आठ फिक्स प्लेयर है जो हंड्रेड परसेंट चलेंगे दोस्तों, ऐसे मुझे लग रहा है। जो प्लेयर फ्लॉप हो गए उनको दोस्तों हमने ड्रॉप किया है। अब दोस्तों हमें तीन प्लेयर को ऐड करना है, जैसे कि दोस्तों हमने यहाँ पे ऑलरेडी मेगा लीग के प्लेयर्स चूज़ किए हैं। तो दोस्तों मुझे क्या लगता है यहाँ पे ये दो प्लेयर जो हो गए ये एक्चुअली आपको दिखेंगे तो आपको स्मॉल लीग की टीम में ट्राई करना है। दोस्तों मेगा लीग की अगर आप छः टीम भी बनाते हो तो हर टीम में इनको प्लेयर्स को भी ट्राई करना है, ऐसा नहीं कि ड्रॉप ही कर देना है आपको। मैं जो भी प्लेयर बताऊंगा उनको तो आपको ट्राई करना ही है, बाकी प्लेयर्स को भी ट्राई करना है। मुझे दोस्तों लगता है कि सैचलेट चलेंगे, मैक्सोडाउट इस मैच में फ्लॉप हो सकते हैं। दोस्तों इनसे ज़्यादा पॉइंट मैक्सोडाउट ना दे पाए। नीचे में दोस्तों कोई ऑप्शन नहीं है। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे ऑलराउंडर सेक्शन से हमने किसी प्लेयर को ट्राई नहीं किया है। यही दोस्तों बात अगर करेंगे हमें अगर किसी प्लेयर को ट्राई करना है तो हमने दोस्तों ड्राइस डेबल पे रिस्क लिया है जो कि आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे। और एक प्लेयर को दोस्तों अगर हमें ऐड करना है तो दोस्तों मुक्का को ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप चेक करेंगे तो यहाँ पे हमने इस तरह से टीम बनाई है। आप चेक करेंगे तो हमने ज़्यादा से ज़्यादा नीदरलैंड के फेवर में टीम बनाने की कोशिश की है और दोस्तों हमने नीदरलैंड के साथ प्लेयर लिए क्योंकि मुझे लगता है कि नीदरलैंड की टीम विन करेगी। और दोस्तों अगर ऐसा होता है तो स्कॉट एडवर्ड्स ये सभी प्लेयर्स दोस्तों बैटिंग से पॉइंट देंगे, स्कोर करेंगे और ड्रीम टीम में दिखेंगे। लेकिन साथ ही साथ दोस्तों जो तीन प्लेयर हमने ऐड किए हैं आप चेक करेंगे, ड्रेस डेल को पिक किया है, उसके बाद मुकमुला को पिक किया है दोस्तों, सैचलेट को पिक किया है। ये तीनों प्लेयर दोस्तों मेगा लीग में आपको चलते हुए नजर आएंगे। बाकी आठ प्लेयर का सिलेक्शन अच्छा है, पूरी तरह से सेफ है। इस तरह से दोस्तों आप टीम बना सकते हैं। एट थ्री को रेशियो से आपको टीम बनानी है। एट प्लेयर आप कोई भी चूज कर सकते हैं फिक्स प्लेयर, लेकिन तीन प्लेयर आपको रिस्क ही लेना होगा। आई होप कि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके आप जो बेल आइकन इस पर क्लिक जरूर करना। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।